Hello friends, welcome back to @Mansistudychannel। दोस्तों, आज है 14 जून 2023 और 14 जून 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज के वीडियो में हम सारे क्वेश्चन कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इम्पोर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। चलिए बढ़ते अपने वीडियो में आगे और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व bank आरबीआई ने बीमा कंपनियों को हितधारकों के रूप में भाग लेने की अनुमति देकर व्यापार प्राप्तियों की छूट प्रणाली को बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। विस्तारित टीआरडीएस दिशा निर्देशकों के तहत कौन फाइनेंसरों के रूप में भाग ले सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है bank ऑफ एनबीएफसी कारक केवल, सेकंड ऑप्शन है केवल बीमा कंपनियां, थर्ड ऑप्शन है फैक्टरिंग विनियमन अधिनियम और इसके नियमों के तहत अनुमत संस्थाएं, और फोर्थ ऑप्शन है एमएसएमई। तो बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, फैक्टरिंग विनियमन अधिनियम और इसके नियमों के तहत अनुमत संस्थाएं। आरबीआई ने टीआरडीएस प्लेटफॉर्म पर फाइनेंसरों के रूप में भाग लेने के लिए एफआरए और इसके नियमों के तहत फैक्टरिंग व्यवसाय करने की अनुमति देकर सभी संस्थाओं संस्थानों को फाइनेंसरों के मूल्य पर विस्तारित किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, किस कंपनी को हाल ही में भारत में जीवन बीमा व्यवसाय में प्रवेश करने के लिए आईआरडीएआई से नियामक अनुमोदन प्राप्त हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन है फेयरफैक्स समूह, सेकंड ऑप्शन है Go Digit general insurance, third option है Go Digit life insurance limited और फोर्थ ऑप्शन है भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है option number C, Go Digit life insurance limited. Go Digit life insurance limited Fairfax समूह द्वारा संवर्धित कंपनी ने भारत में जीवन बीमा संचालन करने के लिए आईआरडीएआई में मंजूरी प्राप्त की है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, हाल ही में अटलांटिक घोषणा के रूप में जाना जाने वाला एक अभूतपूर्व रणनीतिक समझौता किया है। यह समझौता उनके लंबे समय से चले आ रहे विशेष संबंधों की पुष्टि करता है और रूस, चीन और आर्थिक अस्थिरता द्वारा उत्पन्न चुनौतियों से निपटने के लिए एक संयुक्त प्रयास की रूपरेखा तैयार करता है। तो बताइए दोस्तों, क्या हो जाएगा इसका आंसर? फर्स्ट ऑप्शन है हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन, सेकेंड ऑप्शन है यूनाइटेड किंगडम और रूस, थर्ड ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम और फोर्थ ऑप्शन है चीन और रूस। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम। अटलांटिक घोषणा की घोषणा संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम के नेताओं ने अपनी रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करने के लिए संयुक्त रूप से यह तैयारी की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, टी आर ई डी एस प्लेटफॉर्मों का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है बड़े निगमों के लिए वित्त पोषण की सुविधा, सेकंड ऑप्शन है बीमा कंपनियों के लिए नकदी प्रवाह में सुधार, थर्ड ऑप्शन है खरीदारों के लिए माल की स्थिर आपूर्ति सुनिश्चित करना और फोर्थ ऑप्शन है एम एस एम ई के लिए नकदी प्रवाह में वृद्धि करना। तो बताइएगा दोस्तों, टी आर ई डी एस प्लेटफॉर्मों का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह है हमारा option number D, M S M E के लिए नकदी प्रवाह में वृद्धि करना। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों के लिए उनके नकदी प्रवाह में सुधार के लिए व्यापार प्राप्तियों के वित्त पोषण की सुविधा के उद्देश्य से आरबीआई द्वारा टी आर ई डी एस प्लेटफॉर्मों की शुरुआत की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, गो डिजिट लाइफ इंश्योरेंस के अनुमोदन के बाद वर्तमान में भारतीय जीवन बीमा खंड में कितने बीमाकर्ता काम कर रहे हैं? फर्स्ट ऑप्शन है 22, सेकंड ऑप्शन है 24, थर्ड ऑप्शन है 26 और फोर्थ ऑप्शन है 28।
तो बताइएगा दोस्तों, गो डिजिट लाइफ इंश्योरेंस के अनुमोदन के बाद वर्तमान में भारतीय जीवन बीमा खंड में कितने बीमाकर्ता काम कर रहे हैं? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 26। गो डिजिट लाइफ इंश्योरेंस के जुड़ने से भारतीय जीवन बीमा बाजार में बीमाकर्ताओं की संख्या बढ़कर 26 हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, कौन से राज्य कंटेंटफुल कनेक्टिविटी कार्यक्रम के तहत एयर जल्दी नेटवर्क के विस्तार का गवाह बनेंगे? फर्स्ट ऑप्शन है तमिलनाडु, गुजरात और राजस्थान। सेकेंड ऑप्शन है तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। थर्ड ऑप्शन है कर्नाटक, महाराष्ट्र और पंजाब। और फोर्थ ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल। तो बताइएगा फ्रेंड्स, कौन से राज्य कंटेंटफुल कनेक्टिविटी कार्यक्रम के तहत एयर जल्दी नेटवर्क के विस्तार का गवाह बनेंगे? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा option number B, Telangana, Chhattisgarh और उड़ीसा। तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा कार्यक्रम के हिस्से के रूप में एयर जल्दी नेटवर्क इन तीन राज्यों में अपने नेटवर्क का विस्तार करेगा, नेटवर्क स्थानों की संख्या बढ़ाएगा और इन क्षेत्रों में कम सेवा वाले लाभार्थियों को इंटरनेट का उपयोग प्रदान करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, जैसे जैसे दुनिया अल नीनो चरण में प्रवेश करती है, देश चरम मौसम की घटनाओं के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं। अल नीनो क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है पूर्वी प्रशांत में ठंडे पानी की विशेषता वाला जलवायु पैटर्न। सेकंड ऑप्शन है पूर्वी प्रशांत क्षेत्र में गर्म पानी की विशेषता वाला जलवायु पैटर्न। और थर्ड ऑप्शन है एक जलवायु पैटर्न जो मजबूत व्यापारिक हवाओं की विशेषता है। और फोर्थ ऑप्शन है अटलांटिक महासागर में वर्षा में वृद्धि की विशेषता वाला जलवायु पैटर्न। तो बताइएगा दोस्तों, अल नीनो क्या है?
अल नीनो दोस्तों पूर्वी प्रशांत क्षेत्र में गर्म पानी की विशेषता वाला जलवायु पैटर्न है। अल नीनो भूमध्य रेखा के पास पूर्वी प्रशांत महासागर में असामान्य रूप से गर्म पानी की विशेषता वाला एक जलवायु पैटर्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, जून 2023 में आयोजित आरबीआई मौद्रिक नीति बैठक का परिणाम क्या था? फर्स्ट ऑप्शन है रेपो दर में जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट की वृद्धि। सेकेंड ऑप्शन है रेपो दर में जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट की कमी। थर्ड ऑप्शन है रेपो दर छः दशमलव पाँच परसेंट पर अपरिवर्तित रही। और फोर्थ ऑप्शन है बैठक में रेपो दर का उल्लेख नहीं किया गया था। तो बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है ऑप्शन नंबर सी, रेपो दर छः दशमलव पाँच परसेंट पर अपरिवर्तित रही। मौद्रिक नीति समिति ने घोषणा की है कि वह रेपो दर को छः दशमलव पाँच परसेंट पर बनाए रखेगी। स्थायी जमा सुविधा दर छः दशमलव दो पाँच परसेंट पर बनी हुई है, जबकि सीमांत स्थायी सुविधा दर और bank दर छः दशमलव सात पाँच परसेंट पर अपरिवर्तित बनी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, भारतीय नौसेना और संयुक्त अरब अमीरात की नौसेना के बीच कौन सा नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है शक्ति का प्रयोग करके, सेकेंड ऑप्शन है व्यायाम वरुण, थर्ड ऑप्शन है नसीम अल बहर और फोर्थ ऑप्शन है गल्फ स्टार। तो बताइएगा फ्रेंड्स, भारतीय नौसेना और संयुक्त अरब अमीरात की नौसेना के बीच कौन सा नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया जाता है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C, Naseem Al Bahr. Naseem Al Bahr भारतीय नौसेना और यूएई नौसेना के बीच एक द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है, जिसका उद्देश्य समुद्री सुरक्षा को बढ़ाना, समुद्री डकैती रोधी अभियानों में सहयोग को बढ़ावा देना और दोनों देशों के बीच नौसैनिक संबंधों को मजबूत करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, कौन सा लुप्त प्राय समुद्री स्तनपायी मन्नार समुद्री राष्ट्रीय उद्यान की खाड़ी का मुख्य आकर्षण है? फर्स्ट ऑप्शन है डुगोंग, सेकेंड ऑप्शन है डॉल्फिन, थर्ड ऑप्शन है समुद्री कछुआ और फोर्थ ऑप्शन है व्हेल शार्क। तो बताइएगा दोस्तों, कौन सा लुप्त प्राय समुद्री स्तनपायी मन्नार समुद्री राष्ट्रीय उद्यान की खाड़ी का मुख्य आकर्षण है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए डुगोंग। क्या हो जाएगा? डुगोंग हो जाएगा। मन्नार समुद्री राष्ट्रीय उद्यान की खाड़ी लुप्त प्राय समुद्री स्तनपायी डुगोंग की आबादी के लिए जानी जाती है। आई होप आज के क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हों प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, @Mansistudychannel। Thank you दोस्तों।